क्वेश्चन आपका क्लास 10 का है, एन सी ई आर टी है, एक्सरसाइज 8.1, क्वेश्चन नंबर हमारा 6 है। वो है देखिए, if angle A and angle B are acute angles such that cos A is equal to cos B, then prove that angle A is equal to angle B. ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल से रिलेटेड है, लेकिन इसको ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के हिसाब से बनाना है आपको। तो इसमें दो चीज़ जान लीजिए। पहला है कि ये, ये नहीं कहता है कि एक ही ट्रायंगल में एंगल ए और बी दोनों इक्वल है, ऐसा नहीं बात कर रहा है। ये दो अलग-अलग ट्रायंगल है और दोनों ट्रायंगल में हमारा क्या है, ए और बी जो है दोनों acute angles हैं और कॉस ए और CosB इक्वल है। उस स्थिति में आपको एंगल ए और एंगल बी को इक्वल दिखाना है। इसके लिए क्या करेंगे, हम लोग दो अलग-अलग ट्रायंगल मानेंगे। मान लिया ट्रायंगल ए सी डी और बी ई एफ दो ट्रायंगल है, इस तरह से कि इसका एंगल ए और इसका एंगल बी ये दोनों एक्यूट है, और इस तरह से कि cos A equal to cos B है, तो आपको प्रूव करना है कि एंगल ए और एंगल बी आपका इक्वल होगा। तो इसके लिए जो सबसे पहला थ्योरी है वो क्या है, दोनों को हम क्या दिखाएंगे, दोनों को हम सिमिलर ट्रायंगल प्रूव करेंगे। और जब सिमिलर ट्रायंगल प्रूव होगा तो सिमिलर ट्रायंगल में क्या होता है कि जो करस्पॉन्डिंग एंगल्स होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। उसके लिए आपको रेशियो ऑफ उसका जो करस्पॉन्डिंग साइड्स वो इक्वल होना चाहिए। इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। यहाँ पे देखिए, let triangle A C D and triangle B E F, A C D and B E F are two right triangle such that cos A equal to cos B। हमने माना कि ये और ये दो ट्रायंगल्स हैं इस तरह से कि cos A equal to cos B है। तब क्या होगा, यदि cos A की फार्मूला आप जानते हैं, इस पे यदि लगाएंगे तो क्या होता है आपको, बेस बाय हाइपोटेनियस, बेस इसका A C hypotenuse A D, तो A C by A D इसमें हो जाएगा, दैट इज CosB। इसकी यदि बात करें तो इसका है B E by B F हो जाएगा, B E by B F। अब देखिए A C by A D, अब ये क्या होगा, देखिए कॉरस्पॉन्डिंग ए सी, देखिए ये जो ट्रायंगल का ये जो साइड है इसका कॉरस्पॉन्डिंग साइड ये है, तो ए सी बाई हमने बी ई कर दिया, इसको यहाँ ले आया इस जगह पे, तो A C by B E is equal to आपका A D by B F, A D by B F. हम लोग ये दिखाएंगे कि इसका कॉरस्पॉन्डिंग जो साइड का रेशियो है इक्वल है, तो ये दैट इज के। के कहने का मतलब यदि लगातार दो या दो से ज़्यादा क्वांटिटी आपस में इक्वल है रेशियो में, तो वो किसी एक थर्ड क्वांटिटी के बराबर होता है, जिसको हमने मान लिया के है। तो ए सी बाई बी ई इधर आ गया, that is A D by B F equal to K हमने मान लिया।
ऐसी स्थिति में क्या हो गया कि A C equal to B E into K हो गया, यानी A C K into B E कहलाएगा और ए डी जो है सो के इंटू बी एफ कहलाएगा, A D equal to K into B F ये हो गया। अब यदि हम ये बात करें हमारे पास, देखिए यहाँ पे बच गया हमारा थर्ड, ये, ये रेशियो, ये, ये रेशियो इक्वल है। अब हमको क्या दिखाना है, ये रेशियो और ये रेशियो भी इक्वल होगा। तो C D by E F यदि हम लेंगे, C D by E F लेंगे, तो सी डी यदि लेंगे तो इस पाइथागोरन, पाइथागोरस थ्योरम से इसमें क्या होगा, ये A D square minus A C square होगा, A D square minus A C square होगा। उसी तरह यदि इसका ई एफ की बात करें तो ये B F square minus B E square होगा, B F square minus B E square हो गया। अब क्या हो गया यहाँ पे सी डी, देखिए ये है आपका C D by E F E C को, दैट इज इसका यदि वैल्यू आप रखेंगे ए सी का, यहाँ देखिए ए डी का यदि वैल्यू रखेंगे, ए डी के बी एफ है तो यहाँ पर के स्क्वायर दोनों में आएगा, B F square minus B E square divided by यहाँ पर देख रहे हैं ये ऑलरेडी पहले से B F square minus B E square है। इसको यदि आगे करेंगे हम लोग तब हमको क्या मिलेगा, अब C D by E F तो इक्वल टू, चूंकि ये देखिए ये के स्क्वायर हमारा था, ये के स्क्वायर से के हमारा निकल गया, रूट अंडर रूट में सेम क्वांटिटी हो गया, ये कट के वन हो गया, that is C D by E F भी हमारा क्या हो गया, के के बराबर आया। यानी पहले से ये के के बराबर था, ये के के बराबर था, ये भी के के बराबर आया। इसका मतलब क्या हो गया, तीनों से हमारा condition A C by B E equal to A D by B F equal to C D by E F, यानी तीनों जो कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो है वो इक्वल है। और जब कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का इक्वल है यानी ये ट्रायंगल ए सी डी और बी ई एफ दोनों क्या हो गया, सिमिलर ट्रायंगल हो गया। ये आप देख लेंगे उसमें थ्योरम 6.4 है, उस पर है that is triangle A C D is similar to triangle B E F. और यदि दो ट्रायंगल सिमिलर हो गए तो उसका कॉरस्पॉन्डिंग एंगल जो होता है आपस में इक्वल होता है, तो इसका कॉरस्पॉन्डिंग ये हो गया that is angle A is equal to angle B proved. इसको कॉरस्पॉन्डिंग एंगल सिमिलरिटी बोलेंगे। इस तरह से इसको प्रूव करेंगे। Thank you so much. Question हम लोग एक और चलेंगे इसी में, क्वेश्चन नंबर 10 NCERT का। नंबर 10 आपसे कहता है, देखिए in a triangle P Q R angle Q is 90 degree, P Q equal to 5 centimetre and P R plus Q R is equal to 25 centimetre. Find the values of sine P, cos P and tan P.
एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, उसमें एंगल क्यू 90 डिग्री है, पी क्यू 5 सेंटीमीटर है, P R plus Q R 25 centimetre है, तब इसका वैल्यू आपका निकालना है। कैसे बनाएंगे इसको हम लोग एक एक करके देखते हैं। किया हमने मान लिया P Q R, Q 90 degree है बोल रहा है, इसलिए क्यू को हम लोग बीच में लिखेंगे। तो हमने क्या किया, पी क्यू आर एक ट्रायंगल बनाया जिसमें ये 90 डिग्री है, एक जो है पी क्यू 5 सेंटीमीटर है और P R plus Q R ये दोनों मिला के 25 है। तो हमने इसको x मान लिया तो ये 25 माइनस एक्स हो जाएगा, चूँकि इसको इसको मिला के 25 था। तो हमने यहाँ पे लिखा देखिए, let P Q R is the given right triangle such that angle Q equal to 90 degree, P Q equal to 5 centimetre, P R plus Q R 25 centimetre, let Q R equal to X. Q R को हमने एक्स मान लिया, देन क्या हो जाएगा, ये जो बच गया दोनों मिला के 25 था ये तो 25 माइनस एक्स हो जाएगा। तब पाइथागोरन, पाइथागोरस थ्योरम यदि हम लोग इसमें यूज़ करेंगे तब हमको क्या मिलेगा सो देखते हैं। इसको पाइथागोरस देखिए, यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम हमारा क्या होगा, ये जो पी आर स्क्वायर है hypotenuse square equal to this square plus this square, यानी 25 माइनस एक्स का whole square is equal to 5 square plus X square. इसका यदि आप करेंगे A minus B whole square तो A square minus two A B two into twenty five two A B plus B square equal to this, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ट्वेंटी फाइव हो गया। अब ये देखिए एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर, ये कैंसिल मतलब जीरो हो गया, माइनस हो गया, सब्ट्रैक्ट हो गया। अब ये बच गया माइनस फिफ्टी एक्स प्लस इसको यदि इधर लाएंगे तो ट्वेंटी फाइव माइनस हो जाएगा, दैट इज सिक्स हंड्रेड। तो ये minus fifty x plus six hundred equal to zero और फिफ्टी एक्स और minus six hundred equal to zero, जैसा आप सॉल्यूशन करते हैं एक्स इक्वल टू आपको मिल जाएगा ट्वेल्व। जब एक्स आपका ट्वेल्व मिल गया तो क्यू आर ये जो है, ये आपका क्यू आर जो है ट्वेल्व हो गया, तो पी आर हो गया twenty five minus twelve that is thirteen, यानी आपका ये जो है पी आर जो वैल्यू हो गया थर्टीन सेंटीमीटर हो गया। साइन पी का वैल्यू क्या होगा, साइन पी इस एंगल की यदि बात करें तो ये परपेंडिकुलर है दैट इज ट्वेल्व, ये हाइपोटेनियस है दैट इज थर्टीन, तो ये हो गया twelve by thirteen, ten P, ten P, P by B that is twelve by five हो गया, cos P five by thirteen, base by hypotenuse thirteen. इस तरह से इसका वैल्यू आप निकालेंगे। यदि कहीं दिक्कत है तो फिर से पूछेंगे। Thank you so much.